स्वागत है साथियों, आज हम लोग दृष्टि क्विक बुक के जो वर्ल्ड geography है उसका ट्वेंटी फर्स्ट चैप्टर पृथ्वी की गतियाँ देखेंगे। देखिए कॉमन टॉपिक है, लेकिन यहाँ से क्वेश्चन हम ये सोचकर छोड़ देते हैं कि इसके क्वेश्चंस तो हम सही कर ही लेंगे, लेकिन यहाँ पर हम लोगों को रिवीजन में देखना है कि कौन से इंपॉर्टेंट फैक्ट हैं जो हमारे एग्ज़ाम में आते हैं और उनको हम गलत कर देते हैं। आइए शुरू करते हैं इंपॉर्टेंट फैक्ट्स को। तो पहला क्वेश्चन आपसे स्टेटमेंट बेस्ड ये पूछा जाता है कि पृथ्वी यदि न घूमती, अपनी धुरी पर न घूमती तो क्या होता, या पृथ्वी सूर्य के चारों ओर न घूमती तो क्या होता। तो इसको लेके स्टेटमेंट दिए जाते हैं, तो इसको लेके कोई गलती ना हो। तो आइए शुरू करते हैं। देखिए, पृथ्वी की घूर्णन गति का हमें आभास न होने का मुख्य कारण जो है वो घूर्णन एवं परिक्रमण में निरंतरता का होना है। अब क्या प्रमाण है इसके कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूम रही है या धुरी पर घूम रही है? तो देखिए, पृथ्वी यदि अपनी धुरी पर नहीं घूमती तो एक ही हिस्से पर हमेशा दिन रात रहता और दूसरे हिस्से पर हमेशा रात। अगर ये सूर्य के चारों तरफ पृथ्वी ना घूमती तो मौसम परिवर्तित ना होता। तो इस तरीके से प्रमाण से सिद्ध हो जाता है कि पृथ्वी सूर्य के चारों ओर घूमती है और अपनी धुरी पर भी सतत रूप से घूमती रहती है। तो इसको लेके अगर स्टेटमेंट आता है तो आपके जो क्वेश्चन है उसको ध्यान रखना है, आप उसको यहाँ पर सही करें। एक वर्ड आता है एक्सिस। तो एक्सिस क्या है? तो एक्सिस अगर आप देखें तो ये आपका जो नॉर्थ पोल है, ये आपका साउथ पोल है, इसको मिलाने वाली एक काल्पनिक रेखा, इसी को कहते हैं अक्ष। यहाँ पर मेंशन किया गया है कि अक्ष जो है उत्तरी ध्रुव यानी कि नॉर्थ उत्तरी ध्रुव और दक्षिणी ध्रुव यानी कि ये साउथ में, इसको मिलाने वाली काल्पनिक रेखा है। इसी के सहारे पृथ्वी घूर्णन करती है। घूर्णन का मतलब लट्टू की तरह नाचना, तो इसमें कोई कन्फ्यूज़न ना हो। पृथ्वी के परिक्रमण कल परि, पृथ्वी के परिक्रमण कक्ष द्वारा निर्मित तथा पृथ्वी के केंद्र से गुजरने वाले तल को कक्षा तल या कक्षीय सतह कहते हैं, तो जिस पर वो सूर्य के चारों तरफ परिक्रमा करता है। अब समझने वाली बात यह है कि पृथ्वी अपने अक्ष पर कितनी झुकी हुई है। तो आपके लिए विकल्प बनता है, एक तो 23 एंड हाफ डिग्री बनता है और दूसरा बनता है 66 एंड हाफ डिग्री। तो दोनों में आंसर क्या देंगे? तो अगर आप पृथ्वी को देखें, जैसा ये इमेज बना हुआ है ऐसी पृथ्वी नहीं है, ये थोड़ा सा झुकी हुई है, तो इसका जो झुकाव होगा वो कैसा होगा, ऐसा होगा। तो अगर आप अपना इसका जो प्रिंसिपल एक्सिस है, इस एक्सिस से देखें तो एक्सिस से इसका जो एंगल बनेगा, सॉरी इसको मैं फिर से ड्रॉ कर देता हूँ, इसका जो एक्सिस से एंगल बनेगा इसको देखते हैं। तो इसका एंगल देखिए, तो ये इसका अक्ष से इसका झुकाव कितना होगा, ये वाला एंगल देखिए, तो ये हो जाएगा आपका 23 एंड हाफ डिग्री। और अगर कक्षा तल से देखा जाए, यानी कि इसका जो कक्षा तल जो सूर्य के चारों तरफ घूम रहा है, यानी कि आप इक्वेटर को मान लेते हैं, तो ये वाला जो झुकाव है, जब इसमें 90 में से 23 एंड हाफ डिग्री घटा देंगे तो कितना आ जाएगा, 66 एंड हाफ डिग्री। दोनों को जोड़ने पे 90 डिग्री आएगा।
तो यही है इसमें डिफरेंस कि जब अक्ष से पूछा जाए कितनी झुकी है तो साढ़े तेईस डिग्री, और अगर कक्षातल से पूछा जाए तो साढ़े छाछठ डिग्री। दोनों में कोई कन्फ्यूज़न ना हो, इसको आप बिल्कुल माइंड में अपने रख लें। पृथ्वी का आकार कैसा है इसको लेके क्वेश्चंस खूब बनते आए हैं, थोड़ा मैं इसको जूम इन कर ले रहा ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। तो पृथ्वी का आकार है जियोइड, एक शब्द इसके लिए अलग से ही प्रयुक्त होता है जियोइड। जियोइड को आप ऐसे समझ लीजिए कि पृथ्वी पूरा गोला नहीं है, ये वाला भाग जो है थोड़ा सा चिपटा है, ये वाला भाग थोड़ा सा चिपटा है, तो इसीलिए इसका जो आकार है वो थोड़ा कुछ ऐसा है, इसीलिए इसका नाम जो है जियोइड यानी कि भू आकृति, इसका एक आकार का नाम ही दे दिया गया। दिन रात का कॉन्सेप्ट आपको पता ही है कि जिधर सूर्य का प्रकाश पड़ता है दिन होता है और जिधर नहीं पड़ता है उधर रात होता है। एक आता है वर्ड सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन, प्रदीप्त वृत्त। तो प्रदीप्त वृत्त क्या है? तो देखिए, जब आप किसी बॉल पर आप टॉर्च एक तरफ से आप लाइट डालें तो लाइट देखिए कितनी दूर में पड़ता है, तो जितनी दूर में पड़ेगा उतनी दूर में उजाला रहेगा यानी कि दिन होगा, बाकी जितने में पड़ेगा वो पड़ेगा आपका रात। तो इसमें जो यही एक वृत्त, चूँकि चारों तरफ इसको बनेगा ये वृत्त घूम के इसके पीछे, तो इसी वृत्त को क्या कहेंगे? प्रदीप्त वृत्त, यानी कि दिन तथा रात को विभाजित करने वाला जो वृत्त होगा क्या कहलाएगा? प्रदीप्त वृत्त, सर्किल ऑफ इल्यूमिनेशन। दो प्रकार की गतियां हैं, एक ऐसी है रोटेशन, दूसरी है रिवोल्यूशन। जब कभी कंफ्यूजन आपको हो जाए वर्डिंग्स में तो आप इंग्लिश वाला देख लें, सबसे अच्छा है रोटेशन लड्डू की तरह नाच, नाच रहा है, और रिवोल्यूशन जो है वो चारों तरफ उसके सूर्य के चारों तरफ चक्कर काट रहा है। अब रोटेशन से लेके क्या क्वेश्चन बनते हैं इनको लेके देख लेते हैं। तो पहले तो दिशा जान लीजिए कि रोटेशन की दिशा कैसी है, ऐसे घूम रही है कि ऐसे घूम रही है। तो एक चीज़ जानिए कि आप बॉल को कहीं भी स्थिर मान लीजिए, ये आपका वेस्ट हुआ, ये आपका ईस्ट हुआ, तो वेस्ट टू ईस्ट घूम रही है, यानी कि ऐसे घूम रही है, ठीक है। तो इस तरीके से आपको कन्फ्यूज़न नहीं होगा। पश्चिम से पूर्व दिशा की ओर लट्टू की भांति घूमना पृथ्वी का घूर्णन यानी कि रोटेशन कहलाता है। तो एक दिशा हो गया। दूसरा हो गया इसकी चाल कितनी है, तो लगभग 1670 किलोमीटर प्रति घंटे की चाल से ये घूम रही है। अब आप समझ सकते हैं कितनी स्पीड में ये चल रही है। अगर आपकी गाड़ी 60 की स्पीड में चलती है तो आपको लगता है कि गाड़ी कितनी तेज़ है, और आपकी चाल देखिए पृथ्वी की कितनी है, एक घंटे में 1770 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से ये चाल चलती है। घूर्णन का समय कितना है, तो घूर्णन का समय वही है जो आपके एक दिन का समय है, तेईस घंटा छप्पन मिनट चार सेकंड। इसमें देखिए चौबीस घंटे में थोड़े से कम है, ठीक है। तो यही आपका एक्चुअल टाइम है रोटेशन का, इसी के कारण जो है पृथ्वी पर दिन रात होते हैं। अब दिन रात कहीं कहीं पर समान होते हैं, कहीं पर छोटा बड़ा, तो पृथ्वी के झुकाव के कारण होता है। तो विषुवत रेखा का जो सूर्य होता है वहाँ पर चूँकि दोनों तरफ बराबर लाइट पड़ती है तो दिन रात वहाँ पर समान होते हैं, और वहाँ का चूँकि जो सापेक्षी कोणीय झुकाव होता है हमेशा शून्य होता है। तो ऐसी स्थिति कहाँ पर होती है? विषुवत रेखा पर होती है। तो इस तरीके से रोटेशन को हमने देखा, और यहाँ पर एक इमेज दिया गया है कि अगर पृथ्वी घूम रही हो तो उसका रोटेशन किस जगह पर कितना होगा, कहाँ पर सर्वाधिक होगा, कहाँ पर न्यूनतम होगा।
तो देखिए इसका जो रोटेशन है, एरो बना हुआ है किस तरीके से रोटेट होगी पृथ्वी। तो इक्वेटर पर तो इसकी जो स्पीड होगी 1670 किलोमीटर प्रति घंटा होगी, जो कि आपको इस बुक में दिया गया है। लेकिन यदि आपसे पूछ लिया जाए कि ध्रुवों पर इसकी गति क्या होगी, तो ध्रुवों पर एक बिंदु पर आप कितनी स्पीड से नाचेंगे, तो जीरो किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से। इसी तरीके से अगर आप थोड़ा सा मध्य में आएँ तो यहाँ पर कितना हो जाएगा, आपके जो आर्कटिक वृत्त हैं, अंटार्कटिक वृत्त हैं, तो 1275 किलोमीटर प्रति घंटा की रफ्तार से पृथ्वी घूर्णन कर रही है। तो ये रहे इसके इंपॉर्टेंट फैक्ट्स, यहाँ से क्वेश्चंस आपके बनते हैं। क्या प्रभाव होता है स्टेटमेंट को लेकर क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि जो घूर्णन गति है, दैनिक गति है, उसका क्या प्रभाव होता है, ना होता तो क्या होता। इस तरीके से क्वेश्चन बना के आपको कंफ्यूज किया जा सकता है। हालांकि आपको चीज़ें पता है, लेकिन फिर भी ऑप्शंस अगर पढ़े होंगे तो गलत नहीं होगा। तो प्रभाव घूर्णन का दिन रात होना सबसे बड़ी बात है, ठीक है। जब आप देखते हैं कि सूर्य चंद्रमा वगैरह जो हैं वो आपको पूर्व से पश्चिम दिखाई देते हैं कि सूरज अभी पूरब में उगा है, फिर धीरे धीरे आएगा, दक्षिण में आएगा, फिर पश्चिम में आएगा, तो आपको ऐसा प्रतीत होता है ना, क्योंकि आप इधर से घूम रहे होते हैं इसीलिए आपको ऐसा प्रतीत होता है। तो दो आपके फैक्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाते हैं। हवाओं और धाराओं की दिशा का बदलना जो होता है वो आपके घूर्णन गति के प्रभाव से जो कोरियालिस बल उत्पन्न होता है तो उसके साथ जो है हवाओं और धाराओं की दिशा बदलती है, ठीक है। तो इसी के कारण क्या होता है कि उत्तरी गोलार्ध में पवनें अपने दाईं ओर, दक्षिणी गोलार्ध में अपनी बाईं ओर मुड़ जाती हैं। अगर आपको कोरियालिस बल नहीं समझ में आया है तो इसके लिए आप मेरा जो क्लासरूम वीडियो है वहाँ पर आप विजिट करें, जिसमें मैंने इसको अच्छे से पढ़ाया हुआ है कोरियालिस बल के बारे में, तो आपको समझ में आ जाएगा। अब इसका जो चौथा इफेक्ट है वो है कि ज्वार भाटा की जो दैनिक या अर्धदैनिक आवृत्ति है, इससे उत्पन्न ज्वारीय तरंगों की दिशा है पृथ्वी की घूर्णन गति से प्रभावित होती है। तो आपके स्टेटमेंट में ये चार स्टेटमेंट अगर आते हैं तो चारों सही हैं और आपको विकल्प में उत्तर देना है कि ऑप्शंस एक, दो, तीन, चार चारों सही हैं कथन। तो इस तरीके से क्वेश्चन आपसे रोटेशन से पूछे जाएंगे। तो गतियों में रोटेशन हमने देख लिया, क्वेश्चन जो जो पूछे जाएंगे तो याद रहेगा, एक्सिस का एंगल याद रहेगा, आकृति जियोइड याद रहेगी, प्रदीप्त वृत्त याद रहेगा, किस दिशा में घूर्णन करता है ये याद रहेगा, इसकी चाल कितनी है, समय काल कितना है, और अगर ध्रुवों पर देखा जाए तो इसकी स्पीड कैसी होगी, सर्वाधिक कहाँ होगी, विषुवत रेखा पर होगी, इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं। तो ये क्वेश्चंस हमने देख लिया। अब आइए देख लेते हैं रिवोल्यूशन। रिवोल्यूशन से संबंधित कौन से फैक्ट हैं जो हमें जानने चाहिए। तो अपने अक्ष पर घूमती हुई पृथ्वी सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है। क्या है स्पीड? तो स्पीड आपको यहाँ देखने को मिल रही है एक लाख सात हज़ार किलोमीटर प्रति घंटा।
से ये दीर्घवृत्ताकार कक्षा में चक्कर लगाती है। तो इसी को जो है परिक्रमण गति कहते हैं, रिवोल्यूशन कहते हैं। कितना समय लगता है? तो तीन सौ पैंसठ दिन पाँच घंटे अड़तालीस मिनट लगता है। तो यही आपका तीन सौ पैंसठ दिन लगभग एक साल होता है, बाद में लीप ईयर ला करके इसको थोड़ा सा मैनेज किया जाता है। तो अब यहाँ पर थोड़ा सा आपको डिटेल में बता दिया है कि तीन सौ पैंसठ दिन ही माना जाता है एक साल में, जो लगभग छः घंटे अतिरिक्त हैं तो छः चौक चौबीस घंटा चौथे दिन आपका लीप ईयर हो जाता है, उसमें तीन सौ छाछठ दिन यानी कि फरवरी उनतीस की हो जाती है। ये रहा आपका रिवोल्यूशन का छोटा फैक्ट, और उसको फरवरी माह में जोड़ दिया जाता है, फरवरी उनतीस की हो जाती है। तो ये सब चीज़ें आपको समझ में आ गई। अब स्टेटमेंट इसमें भी देख लेते हैं कि जो रिवोल्यूशन है उसका क्या प्रभाव पड़ता है, कि अगर होता तो क्या होता, ना होता तो क्या होता, इस तरीके से क्वेश्चन बना के पूछे जाते हैं। तो रिवोल्यूशन का सीधा सा इफेक्ट है दिन रात का छोटा और बड़ा होना। दिन रात का छोटा बड़ा होना, अब यहीं पर कंफ्यूज हो जाएंगे कि दिन रात तो सर ने बताया था कि रोटेशन होता है, लेकिन छोटा बड़ा होना किससे होता है, रिवोल्यूशन होता है। अगर आज समझ में ना आए तो ग्लोब रखिएगा अपनी टेबल पे, बीच में जाइए जलाइएगा एक बल्ब और देखिएगा कि किस अक्षांश पर कितनी देर तक लाइट रहता है और उसी अक्षांश पर विपरीत स्थिति में जाने पर कितनी लाइट रहती है, तो समझ में आ जाएगा। और समझते हैं तो कोई बात नहीं। ऋतु परिवर्तन रिवोल्यूशन का परिणाम है। कर्क और मकर रेखा का निर्धारण जो होता है वो भी इसी पे होता है, क्योंकि ट्वेंटी थ्री एंड हाफ डिग्री तक ही जो है आयन वृत्त होता है और वहीं पर लंबवत किरणें चमकती हैं। सूर्य की किरणों का सीधा तिरछा चमकना, आप देखते हैं कि गर्मियों में सर के सर के ऊपर सूरज होता है और ठंडियों में तो ऊपर आता नहीं है, है ना। तो ये किसकी वजह से है? ये भी आपकी रिवोल्यूशन की वजह से है। ऐसे स्टेटमेंट आपसे पूछे जाएंगे। विषुव तथा उपसौर और अपसौर की स्थिति होना, है ना। तो जब बिल्कुल विषुव दिन रात का बराबर होना और जो उपसौर है यानी कि पृथ्वी सूर्य से सबसे नज़दीक होना, सूर्य से सबसे अधिक दूर होना, स्थितियाँ कब आएंगी? जब ये रिवोल्यूशन होगा। ध्रुवों पर छह माह का दिन और छह माह की रात होना भी रिवोल्यूशन का ही एक प्रभाव है। तो ये रहा आपका प्रमुख जो रिवोल्यूशन के इफेक्ट हैं वो आपको देखने को मिलता है। तो रोटेशन देख लिया, रिवोल्यूशन देख लिया, अब थोड़ा सा देखते हैं चेंज ऑफ सीजन्स, ऋतु परिवर्तन कैसे होता है। तो जो रिवोल्यूशन होता है उसी की वजह से होता है ऋतु परिवर्तन। अब इसमें चार स्थितियां आपकी बनेंगी, अलग-अलग डेट को लेकर के है, तो इनको हम लोग देखेंगे यहाँ पर कौन-कौन सी डेट हैं। तो एक तो 21 जून को पढ़ेंगे, एक 22 दिसंबर को पढ़ेंगे, एक 21 मार्च और 23 सितंबर को पढ़ेंगे। तो ये चार डेट बहुत इंपॉर्टेंट हैं, इनको याद रखिएगा। तो पहले हम लोग पढ़ लेते हैं 21 जून की स्थिति, इसको लेके क्या-क्या क्वेश्चन बनते हैं और हमें क्या-क्या जानना चाहिए वो हमें याद रहना चाहिए। देखिए 21 जून की जो स्थिति है, स्टेटमेंट बनता है कि इसके बाद सूर्य दक्षिणायन होने लगता है, इसके बाद सूर्य उत्तरायण होने लगता है। तो ऐसे आपको पकड़ना है कि 21 मार्च के बाद सूर्य उत्तरायण होने लगता है फलतः उत्तरी गोलार्ध में दिन की अवधि बढ़ने लगती है, जिससे ग्रीष्म ऋतु का आगमन होता है। हालांकि उस समय ग्रीष्म ऋतु देखते हैं कि आप शुरू हो जाती है तो 21 मार्च के बाद ही तो होगा, तो अभी तो आपका दिन बड़ा होगा। मार्च में कैसा होता है, ठंडा मौसम रहता है ना, धीरे धीरे करते हैं मई जून में देखिए कितना हो जाएगा, क्या स्थिति बन जाएगी। तो 21 मार्च के बाद की स्थिति देखनी है यहाँ पर। जब 21 जून की स्थिति आएगी तो कहाँ पर होगा सूरज? हमारी खोपड़ी पे चमक रहा होगा। कब होगा? जब आप कर्क रेखा पर होंगे। <laughs> ऐसा नहीं कि हर जगह चमक रहा होगा। तो उत्तरी गोलार्ध में दिन की अवधि बढ़ने लगती है, ग्रीष्म ऋतु का आगमन हो जाता है। कब? 21 मार्च के बाद। फिर क्या होता है, चूँकि अब 21 मार्च से उत्तरायण होगा तो किस ध्रुव को प्रकाशित करेगा? उत्तरी ध्रुव को प्रकाशित करेगा। 23 सितंबर तक उत्तरी ध्रुव प्रकाशित होता रहता है, इसलिए छः महीने का वहाँ पर दिन हो जाएगा। और इसके विपरीत दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा? उल्टा हो जाएगा रात। तो 21 मार्च से 21 जून की अवधि को क्या कहेंगे? उत्तरायण की स्थिति कहेंगे, क्योंकि सूरज उत्तर की तरफ ज़्यादा चमक रहा है। अब 21 जून को सूर्य कर्क रेखा पर लंबवत होता है। देखिए हर अक्षांश पर लंबवत होने की तिथियाँ अलग होती हैं, तो ये 21 जून ही कह लिया गया, क्योंकि उसके बाद फिर ये दक्षिणायन होना शुरू हो जाएगा। तो ये अयन की एक सीमा है, अयनांत है, ट्रॉपिक्स हैं, इसीलिए नाम पड़ा है ट्रॉपिक ऑफ कैंसर। तो 21 जून को सूर्य कर्क रेखा यानी कि साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश पर लंबवत होता है। इस दिन उत्तरी गोलार्ध में दिन सबसे बड़ा और रात सबसे छोटी होती है। इसी स्थिति को कहते हैं समर सोलिस्टिस, यानी कि ग्रीष्म अयनांत या उत्तर अयनांत भी कहते हैं कि अब गर्मी में, गर्मी का यहाँ से अब इससे ज़्यादा प्रचंड नहीं होगा, यहाँ से इसका अयनांत होगा। उत्तर अयनांत, ग्रीष्म अयनांत कब होगा? 21 जून को होगा। ठीक है, अब जो अगली डेट है उसको देख लेते हैं। 22 दिसंबर की क्या स्थिति होने वाली है। 21 जून की देख लिया, 22 दिसंबर की देख लीजिए। तो 23 सितंबर से 21 मार्च तक पृथ्वी का दक्षिणी ध्रुव प्रकाशित होता है, तो दक्षिणी ध्रुव पर छः महीने का दिन होता है। ये जो 23 सितंबर से 22 दिसंबर की अवधि होती है ना, ये दक्षिणायन होती है। ये 23 सितंबर वाला बार बार नाम आ रहा है ना, 21 मार्च 23 सितंबर, 21 मार्च 23 सितंबर क्यों होता है, अभी आगे पढ़ेंगे, क्योंकि दिन रात बराबर हो जाते हैं उसमें। तो इस अवधि को दक्षिणायन कहते हैं। तो दक्षिणायन वाली अवधि याद रखिएगा और उत्तरायण वाली अवधि याद रखिएगा। अगर आप उत्तरी गोलार्ध में हैं, इंडिया में हैं, तो उत्तरी गोलार्ध में ही होंगे। तो आप समझिए कि उत्तरायण की स्थिति में आपको गर्मी लगती है या दक्षिणायन की स्थिति में गर्मी लगती है, इस तरीके से आप याद कर सकते हैं। तो गर्मी जो आपको लगती है उत्तरायण की स्थिति में लगती है, ठीक है, तो कंफ्यूज नहीं होंगे, उत्तर गलत नहीं होगा। जो इसमें डेट दी गई है 22 दिसंबर, तो ये मकर रेखा पर सूर्य चमकता है। आप देखें उस समय आपको ठंडा महसूस होता है क्योंकि जो सूरज की किरणें हैं वो तिरछी होती हैं। तो लंबवत कहाँ होगा? मकर रेखा पर लंबवत होगा। तो उस समय सबसे बड़ा दिन कहाँ होगा? दक्षिणी गोलार्ध में दिन सबसे बड़ा होगा, है ना।
और रात जो है वहाँ पर सबसे छोटी हो जाएगी। तो इस समय सूर्य की सीधी किरणें कहाँ पर पड़ेंगी? मकर रेखा पर पड़ेंगी, ठीक। तो सबसे लंबे दिन छोटी रातों वाली जो ग्रीष्म ऋतु जो होती है दक्षिणी गोलार्ध में होती है। उत्तरी गोलार्ध में सब कुछ इसी का उल्टा कर दीजिए, तो इसको लेकर स्टेटमेंट जब भी बनेंगे तो आपका जो है गलत नहीं होगा, इसीलिए इसको कहा जाता है शीत अयनांत या दक्षिण अयनांत या विंटर सोल्स्टिस। तो ये रहे हमारे दो डेट इंपॉर्टेंट, 21 जून और आपका 22 दिसंबर। अब एक डेट है तो 21 मार्च और 23 सितंबर, ये एक्चुअली विषुव की स्थिति है। तो इस स्थिति में क्या होता है, विषुवत रेखा पर लंबवत चमकता है। भाई एक बार उत्तरायण के समय विषुवत रेखा पर आएगा सूर्य, एक बार दक्षिणायन के समय आएगा बीच में विषुवत रेखा पर, ठीक है। तो ऐसे में क्या होगा, दो डेट पड़ेंगी, इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर। तो इसमें क्या होते हैं, दिन रात पूरे विश्व में बराबर होते हैं, इसी को कहते हैं इक्विनॉक्स। तेईस सितंबर को उत्तरी गोलार्ध में शरद ऋतु होती है। हमारे यहाँ शरद ऋतु कब होती है? तेईस सितंबर को। और दक्षिणी गोलार्ध में बसंत ऋतु होती है। जबकि इसका उल्टा ले लीजिए, उत्तरी गोलार्ध में कब होगा बसंत ऋतु? तो 21 मार्च को उत्तरी गोलार्ध में बसंत ऋतु होगा और दक्षिणी गोलार्ध में शरद ऋतु। जब उत्तर दे रहे हों तो उत्तर दक्षिण थोड़ा सा ज़रूर ध्यान रखिएगा कि उस समय सूरज किधर है। सूरज की दिशा आपने यहाँ गर्मी से आप महसूस कर लीजिएगा, जिस दिन आप एग्जाम देने बैठे हों उस दिन सूरज कहाँ चमक रहा है। तो इस तरीके से अपनी स्थिति को समझ पाएंगे। तो 21 मार्च वाली स्थिति को उत्तरी गोलार्ध में देखें तो बसंत विषुव और 23 सितंबर की स्थिति को शरद विषुव कहेंगे। तो ज़्यादातर हम उत्तरी गोलार्ध वाला ही पढ़ेंगे। अब आपको कुछ यहाँ पर टर्म्स मिलेंगे, उनको थोड़ा सा देख लेते हैं चार डेट देखने के बाद। तो हमने जो देखा अभी तक वो कौन कौन से, 21 जून बड़ा दिन, 22 दिसंबर छोटा दिन बराबर बराबर वाले, 21 मार्च 23 सितंबर। ये सब स्थितियाँ मैंने उत्तरी गोलार्ध के संदर्भ में बोली हैं। जब दक्षिणी गोलार्ध बोल दूंगा तो सारी स्थितियाँ उलट जाएंगी, ठीक है। अब दो शब्द हैं, उपसौर और अपसौर। ये उपसौर क्या है और अपसौर क्या है, कौन से क्वेश्चन इनसे बनते हैं वो देख लेते हैं। जब आपकी पृथ्वी सूर्य के सबसे पास में हो तो उसको कहेंगे पेरीहीलियन, यानी कि उपसौर। ये दूरी कितनी होगी? तो एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर। कितना होगी? लगभग डेढ़ सौ मिलियन, लेकिन इसको आपको डेढ़ सौ नहीं बोलना है क्योंकि अप्रॉक्सीमेट अपसौर भी इतना ही मिलेगा। तो इसीलिए एक सौ सैंतालीस दशमलव पाँच मिलियन किलोमीटर। ये कब होता है? तो तीन जनवरी को सामान्यतः होता है। अब इसके बाद एक घटना जुलाई में होती है जब पृथ्वी सूर्य से सबसे ज़्यादा दूरी पर होती है। तो आपने देखा कि दीर्घ वृत्ताकार कक्षा में घूमती है ना, ये सन है तो सन के साथ दीर्घ वृत्ताकार, तो एक स्थिति ऐसी आएगी जब बिल्कुल पास में होगा ना सूरज, पृथ्वी जो है, ठीक है, ऐसे। तो एक स्थिति आएगी जब सबसे पास में होगा, एक स्थिति आएगी सबसे दूर में होगा। तो ये हो गया आपका उपसौर, ये हो गया आपका अपसौर। तो ये आपकी हो जाएगी तीन जनवरी को स्थिति हो जाएगी और ये हो जाएगी आपको चार जुलाई की स्थिति हो जाएगी। ये कितनी दूरी होगी? एक सौ बावन दशमलव छः मिलियन किलोमीटर हो जाएगी, एक सौ बावन दशमलव।
छः मिलियन किलोमीटर हो जाएगी चार जुलाई को। उपसौर कब होगा? तीन जनवरी, एक सौ सैंतालीस मिलियन। अपसौर कब होगा? एक सौ बावन मिलियन चार जुलाई को। याद रहेगा। अब हमने तीन इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट फैक्ट पढ़ लिए। अब थोड़ा सा पढ़ेंगे सूर्य ग्रहण के बारे में। कौन से इनसे क्वेश्चन बनते हैं उसको हम लोग देखेंगे। सूर्य ग्रहण जो होता है कब पड़ता है और किस स्थिति में पड़ता है, तो ये देख लेते हैं। कौन किसके बीच में आता है ये जानना ज़्यादा ज़रूरी है। सूर्य ग्रहण, सूर्य एवं पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाता है। अच्छा ये बताइए, पृथ्वी पर छाया डालने की किसी की हिम्मत है कि पृथ्वी पर इतनी छाया डाल दे? ऐसा तो संभव नहीं है। हाँ ये हो सकता है कि हम सूर्य को देख रहे हों और बीच में कुछ आ जाए तो हम उसको देख ना पाएँ। तो बीच में आ कौन सकता है, किसकी हिम्मत है? चंद्रमा। चंद्रमा अगर बीच में आ जाएगा हमारे तो हम सूर्य को नहीं देख पाएंगे और उसी को हम मान लेंगे सूर्य ग्रहण। ठीक है, अब कन्फ्यूज़न दूर हो गया। अब सूर्य ग्रहण कब होता है? तो एक डेट याद रखें, ये अमावस्या को होता है। क्या अमा-, हर अमावस्या को होता है? नहीं, हर अमावस्या को घटित नहीं होता। क्यों नहीं होता है? क्योंकि चंद्रमा के कक्ष तल में पाँच डिग्री का झुकाव जो होता है होता है, तो इसलिए हर अमावस्या को चंद्र ग्रहण नहीं होता है। ये बात का आपको ध्यान रखना है। तो चंद्रमा के कक्ष तलों में झुकाव कितना है? तो चंद्रमा के कक्ष तलों में झुकाव पाँच डिग्री के झुकाव है, इसलिए प्रत्येक अमावस्या को सूर्य ग्रहण नहीं होता है। तो जब सूर्य का थोड़ा भाग छिपेगा तो आंशिक सूर्य ग्रहण कहेंगे, जब पूरा सूर्य छिप जाएगा तो पूर्ण सूर्य ग्रहण कहेंगे। अब इसके लिए कुछ और भी वर्ड आते हैं, जैसे डायमंड रिंग है जिसको हीरक वलय कहते हैं। तो जो पूर्ण सूर्य ग्रहण होगा तो क्योंकि सन है उसके सामने पूरा अब चंद्रमा दिख गया तो क्या होगा, रिंग की तरह दिखाई देने लगेगा ना। अब डायमंड के अलावा तो किसी से तुलना की नहीं जा सकती, इतना चमकदार, तो डायमंड रिंग उसका नाम दे दिया गया। तो ये रहा आपका सोलर इक्लिप्स। अब ल्यूनर इक्लिप्स भी ऐसे देख लेते हैं, चंद्र ग्रहण। अब बताइए, चंद्रमा को हम देख रहे हैं, अब चंद्रमा के बीच में कुछ आ जाए तो हम उसको नहीं देख पाएंगे। कौन आ सकता है? तो आप जानते हैं कि चंद्रमा को एक शीशा मान लीजिए, तो शीशा पर बन रही जो परछाई है हम कब नहीं, कब नहीं दिखेगी? जब बल्ब हमारे पीछे आ जाए, यानी कि हम बल्ब लेके अपना मुंह शीशे में देख रहे हों, जो बल्ब को देख रहे हों और बल्ब हमारे एकदम पीछे आ जाए सर के, तो क्या हमको बल्ब दिखाई देगा शीशे में? नहीं दिखाई देगा। तो ऐसे समझिए कि पृथ्वी जो है वो बीच में आ जाए, यानी कि सूर्य और चंद्रमा के बीच में कौन आ जाए? पृथ्वी आ जाए, तो चंद्रमा पर प्रकाश पड़ेगा ही नहीं। और चंद्रमा पर प्रकाश पड़ेगा ही नहीं, थोड़ा पड़ेगा तो आंशिक, पूरा पड़ेगा तो पूरा अंधेरा, तो पूर्ण चंद्र ग्रहण हो जाएगा। तो आंशिक चंद्र ग्रहण, पूर्ण चंद्र ग्रहण ऐसे हो जाएगा। कब होता है? तो हर, हर पूर्णिमा को होता है? नहीं, लेकिन जब भी होता है पूर्णिमा की ही रात को होता है। क्यों नहीं होता है? तो वही पाँच डिग्री का चक्कर है कक्षा तल में। ठीक है, तो ये आपका जो मेन बेसिक कॉन्सेप्ट रहा सूर्य ग्रहण का और चंद्र ग्रहण का, इस इमेज से भी आप देख सकते हैं कि इसमें कौन किसके बीच में आया है, वो आप देख लीजिए, आपको समझ में आ जाएगा। तो एक झटके में बताइए, सूर्य ग्रहण ऊपर है कि नीचे? तो सूर्य ग्रहण ऊपर है, लिखा भी है, चंद्र ग्रहण नीचे है। ठीक है।
तो इस तरीके से अगर आप इसको समझ पाएंगे तो यहाँ आपका सूरज है, सूरज है, ये चंद्रमा है, चंद्रमा के बीच में पृथ्वी आ गई, यहाँ बैठे हैं आप, यहाँ बैठे हैं तो इस तरीके से आपको ये चंद्र ग्रहण दिखेगा। और चूँकि ये आपका चंद्रमा आ गया बीच में, ये है सूर्य, यहाँ बैठे हैं आप, और यहाँ से जब देख नहीं पा रहे हैं सूर्य को तो ये बन गया सूर्य ग्रहण। ठीक है, ये आपका सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण हो गया। अब जो इससे इम्पोर्टेंट फैक्ट हैं वो थोड़ा सा देख लेते हैं, कुछ और वर्डिंग्स हैं जो पूछे जाते हैं। चूँकि ये आगे पीछे जब होंगे तो एक रेखीय स्थिति बनेगी, एक दूसरे के सीध में आ रहे हैं ना, तो सूर्य चंद्रमा पृथ्वी जब एक रेखीय स्थिति में होंगे तभी सूर्य ग्रहण चंद्र ग्रहण होगा। ठीक है, अब कौन किसके बीच में आता है वो डिसाइड करेगा किसका ग्रहण होगा। तो इसको कहेंगे सिजगी। सिजगी क्या होगा? युति वियुति बिंदु भी कह सकते हैं, सिजगी भी कह सकते हैं, या सूर्य चंद्रमा और पृथ्वी की एक रेखीय स्थिति कह सकते हैं कि जब एक रेखा में तीनों आ जाए। ठीक है, अब युति किसको कहेंगे, वियुति किसको कहेंगे, ये समझ लीजिए। सूर्य ग्रहण के दौरान युति होगा, तो सूर्य ग्रहण के दौरान क्या होगा, जब सूर्य और पृथ्वी के बीच चंद्रमा आ जाए इसको कहेंगे युति, और जब सूर्य और चंद्रमा के बीच पृथ्वी आ जाए तो उसको कहेंगे वियुति। ठीक है, ये आपका फैक्ट यहाँ पर क्लियर हो गया। अब एक घटना आती है सुपर मून, ब्लू मून, ऐसे बहुत सारे शब्द आते हैं, है ना। ब्लड मून ये अक्सर का न्यूज़ में देखने को मिलता रहता है। तो कौन कौन से मून है भाई, मून तो एक है, सुपर मून कहाँ से आ गया? तो एक खगोलीय घटना है ये। दरअसल होता क्या है कि चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा दीर्घ वृत्ताकार परिपथ में करता है, जिसकी वजह से दोनों की जो स्थिति है वो दूरी है बदलती रहती है। तो सुपर मून ऐसी स्थिति का नाम है जिसमें चंद्रमा पृथ्वी के सबसे नज़दीक होता है, सबसे पास आ गया तो सुपर हो गया, है ना। इसी को कहते हैं पेरिजी फुल मून। ठीक, इस दशा में चंद्रमा पहले की अपेक्षा चौदह प्रतिशत अधिक बड़ा और तीस प्रतिशत ज़्यादा चमकीला दिखाई पड़ता है। ये सुपर मून की स्थिति होती है। अगर ब्लू मून की बात करें तो इस खगोलीय घटना के अनुसार जब किसी कैलेंडर माह में दो पूर्णिमा हो, जब किसी कैलेंडर माह में दो पूर्णिमा हो तो दूसरी पूर्णिमा वाले भी चांद को ब्लू मून कहा जाता है। ठीक है, दरअसल दो पूर्णिमाओं वाला जो समयांतराल होता है तीस से इकतीस दिन में ही संतुलित हो पाता है। ठीक है, तो और इसका नीले रंग से कोई लेना देना नहीं है। ऐसी घटनाओं की पुनरावृत्ति लगभग दो ढाई साल बाद होती है। ठीक है, अब एक पूर्णिमा जो होती है सामान्यतः साढ़े उनतीस दिन पे आती है, तो इसलिए फरवरी में कभी ब्लू मून की घटना नहीं हो सकती। ठीक, और किसी वर्ष में दो या दो से अधिक, मतलब उस माह में दो या उससे अधिक माह ब्लू मून के होते हैं तो उसको ब्लू मून ईयर कहा जाता है। जैसे 2018 ब्लू मून ईयर था। अब ये ब्लड मून क्या है? तो चार पूर्ण चंद्र ग्रहण के संयोजन को ब्लड मून कहा गया है, इसको टेट्राड भी कहा जाता है। दरअसल क्या होता है, कि पूर्ण चंद्रग्रहण की घटना में सूर्य चंद्रमा के बीच में जब पृथ्वी आ जाती है तो इसकी पूर्ण छाया चंद्रमा पर पड़ती है। इस स्थिति में चंद्रमा पूर्ण रूप से लाल प्रतीत होता है। तो चूंकि एक दुर्लभ होती है, समान रूप से तीन चंद्रग्रहणों में से एक ही पूर्ण चंद्रग्रहण होता है, तो इसको कहेंगे आपका ब्लड मून। तो ये रहे कुछ फैक्ट। अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे ज्वार भाटा, उसको हम लोग अपने अगले वीडियो में देखेंगे। इससे आने वाले जो क्वेश्चन है उसको भी देखेंगे, या आइए देख लेते हैं, छोटा ही है, कंप्लीट कर लेते हैं, इसी में थोड़ा सा समय है। ज्वार भाटा देख लेते हैं। तो ज्वार भाटा जो है समुद्री सतह पर ज्वार व भाटा की उत्पत्ति जो होती है किसके आकर्षण के कारण होती है? तो सूर्य व चंद्रमा के आकर्षण बल, पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल व अपकेंद्रीय बल के प्रभाव से होती है। तो अगर आपके स्टेटमेंट में चार चीज़ें आ जाएं तो चारों चीज़ें आपको यहाँ पर मेंशन करनी है कि कौन कौन सा, सूर्य चंद्रमा का आकर्षण बल, पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण बल, अपकेंद्रीय बल का प्रभाव, चारों इसमें होते हैं। पानी ऊपर उठना ज्वार है, पानी का नीचे जाना भाटा है। और इसमें क्या-क्या हमें क्वेश्चन आते हैं उनको थोड़ा सा समझने वाली बात देख लेना है। देखिए, जब सूर्य पृथ्वी चंद्रमा एक सीध में होंगे, सिजगी की स्थिति होगी, तब उस समय आकर्षण ज़्यादा होगा तो दीर्घ ज्वार होगा। ठीक है, इस तरह के ज्वार जो है वो एक माह में दो बार यानी कि अमावस्या पूर्णिमा को आते हैं, क्योंकि एक सीध में होते हैं। और जब एक स्थिति ऐसी होती है कि जब ये समकोण स्थिति में होते हैं, यानी कि इधर सूर्य हो इधर पृथ्वी हो चंद्रमा यहाँ पर हो, तो क्या होगा, एक स्थिति समकोण की हो गई। तो ऐसे में क्या होगा कि आकर्षण बल थोड़ा सा एक दूसरे के विपरीत काम करेगा, तो ऐसे में निम्न ज्वार की स्थिति उत्पन्न होगी। अब जो लघु ज्वार आता है उसकी उत्पत्ति कृष्ण पक्ष एवं शुक्ल पक्ष के सप्तमी या अष्टमी को होती है। तो ऐसे भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं। इससे कुछ लाभ भी हैं, जैसे जल विद्युत उत्पादित किया जाना, कुछ बहुमूल्य पदार्थ का मिल जाना, आर्थिक दृष्टि से भी कुछ लाभकारी हो सकता है। तट, जो तट होते हैं स्वच्छ बने रहते हैं, मत्स्य उद्योग में वृद्धि होती है, जो जलयान हैं उनको तट तक पहुंचाने में सहायता मिलती है। इस तरीके से देखें तो ज्वार के जो प्रकार हैं वो अयनवृत्तीय हैं, भूमध्यरेखीय हैं। तो देखिए, जब चंद्रमा का अधिकतम झुकाव कर्क व मकर रेखा पर होता है तो इस स्थिति में आकर्षण बल के प्रभाव से आने वाले उच्च ज्वार को अयनवृत्तीय ज्वार कहते हैं। ठीक है, और जब चंद्रमा का अधिकतम झुकाव भूमध्य रेखा पर होता है तो आकर्षण बल के प्रभाव से ज्वार को भूमध्यरेखीय ज्वार कहते हैं। तो स्थिति कहाँ पर है उससे उसका नाम पड़ जाता है। अब देखिए, दो नाम है, उपभू व अपभू ज्वार। तो ये उपभू और अपभू क्या है? तो उपभू का मतलब पृथ्वी से निकटतम दूरी है, तो ऐसी स्थिति में आकर्षण बल के प्रभाव से आने वाले ज्वार को उपभू ज्वार कहते हैं। जब चंद्रमा पृथ्वी से अधिकतम दूरी पर अपभू स्थिति होती है तो ज्वारोत्पादक बल का प्रभाव कम होने से लघु ज्वार की उत्पत्ति होती है, जिसे अपभू ज्वार की संज्ञा दी जाती है। दैनिक, अर्धदैनिक व मिश्रित ज्वार जो हैं तो ये क्या है? तो चूँकि दिन में जो आता है तो एक उच्च एक निम्न ज्वार आता है, तो इसे कहेंगे दैनिक ज्वार। किसी स्थान पर देखें तो एक दिन में दो बार उच्च ज्वार आते हैं, दो बार निम्न ज्वार आते हैं, और इनकी जो ऊंचाइयाँ होती हैं लगभग समान होती हैं। जब दो लगातार होती हैं तो उनको अर्धदैनिक ज्वार कहते हैं, यानी कि दो लगातार उच्च और निम्न ज्वार की ऊंचाई लगभग जो समान होती है तो उसको अर्धदैनिक ज्वार कहते हैं।
ऐसे ज्वार जो ऊंचाई में भिन्न होते हैं उनको मिश्रित ज्वार कहा जाता है। जैसे उत्तरी अमेरिका के पश्चिमी तट एवं प्रशांत महासागर के बहुत से द्वीप समूहों पर ये उत्पन्न होते हैं। अब देखिए, पृथ्वी का जो सर्वाधिक ऊंचा ज्वार है उत्तरी अमेरिका के पूर्वी किनारे पर स्थित फंडी की खाड़ी, उत्तरी अटलांटिक महासागर में आते हैं। इंग्लैंड के दक्षिणी तट पर स्थित साउथ हैम्पटन की खाड़ी में प्रतिदिन चार बार ज्वार आते हैं। यहाँ पर सागरी लहरें दो बार इंग्लिश चैनल से तथा दो बार उत्तरी सागर से भिन्न समय अंतराल पर पहुँचती हैं। अब ज्वारी समय को लेकर क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं, इसलिए इनको थोड़ा सा देख लेते हैं। दिन में सामान्यतः कितनी बार ज्वार आता है? दो बार। पृथ्वी प्रत्येक ज्वार की उत्पत्ति कितने घंटे के अंतराल पर होनी चाहिए? बारह घंटे पे, चूँकि चौबीस घंटा होता है और दो बार आता है तो बारह बारह घंटे पे आना चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। तो होता क्या है कि जब एक ज्वार आता है तो अगला ज्वार जो है वो 26 मिनट की देरी से आएगा। क्यों होता है? तो चंद्रमा के घूर्णन और परिक्रमण तथा पृथ्वी के घूर्णन अवधि में अंतर होने के कारण 26 मिनट की देरी से आता है, ये क्रम बना रहता है, तो 26 मिनट की देरी याद रखेंगे। ठीक है, तो इसको डिटेल में यहाँ समझाया गया है कि पृथ्वी के घूर्णन के दौरान जब ज्वार केंद्र का एक चक्कर पूरा कर लेती है तो चंद्रमा उस केंद्र से थोड़ा आगे निकल चुका होता है, जिससे ज्वार केंद्र को चंद्रमा के सम्मुख पहुंचने में बावन मिनट का अतिरिक्त समय लगता है। तो चूंकि एक ज्वार केंद्र को पुनः चंद्रमा के सम्मुख आने में 24 घंटे बावन मिनट का समय लगता है, इसी कारण ज्वार केंद्र के विपरीत भाग पर ज्वार की उत्पत्ति तो बावन का आधा कर दीजिए, 26 मिनट की देरी से उत्पन्न होता है। तो इस तरीके से हमारा जो चैप्टर रहा इसको हमने अच्छे से देखा, समझा और इसके जो इम्पोर्टेंट फैक्ट्स हैं उनको हमने डिस्कस किया। इसके अगले वीडियो में हम लोग वर्ल्ड geography का अगला चैप्टर देखेंगे। तब तक के लिए गुड बाय।